Hello everyone, hope you are all doing well. Welcome और welcome back to my channel. तो स्टूडेंट आज हम चैप्टर नंबर 4 है द rattrap, जो कि class 12th English flamingo book से हमने लिया है। इसके हम टॉकिंग अबाउट द टेक्स्ट से क्वेश्चन को कवर करेंगे और इस चैप्टर की जो राइटर हैं वो सेल्मा लेगरलॉफ हैं। और ये जो टॉकिंग अबाउट द टेक्स्ट से हम क्वेश्चन आज करने जा रहे हैं ये आपकी टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन है। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन जो है, the reader sympathy is with the peddler right from the beginning of the story, कि जैसे ही स्टोरी शुरू होती है तो जो पेडलर है वो रीडर्स की सिंपैथी गेन कर लेता है, यानी कि जो पढ़ने वाले लोग हैं, पाठक हैं, वो उसके पूरी की पूरी सहानुभूति जो है पेडलर के साथ हो जाती है, इस फेरी वाले के साथ हो जाती है जो घूम घूम कर चूहे बनाने के पिंजरे बेचता है। वाई इज़ दिस सो, तो ऐसा क्यों, और इज़ द सिंपैथी जस्टिफाइड, और क्या उसके प्रति जो सिंपैथी दिखाई गई या गेन कर लेता है वो रीडर्स के मन में अपने लिए सिंपैथी, क्या वो जस्टिफाइड है? आपसे ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो आंसर होगा the peddler was a unlucky person, कि ये जो पेडलर था, ये जो फेरी वाला था, ये एक बहुत ही अनलकी पर्सन था। ही वॉज वेरी पुअर, ये बहुत ही गरीब व्यक्ति था। He wandered from door to door asking for some food and one night shelter, but people did not sympathize with him. अब ये डोर टू डोर घूमता था, एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे घूमता था और ये लोगों से कई बार अपने लिए खाना भी मांगा करता था। और उसके साथ साथ जब रात हो जाती थी तो उसके पास रात बिताने के लिए इसका खुद का घर नहीं था, तो वो लोगों से थोड़ी सी आशय मांग लिया करता था कि क्या वो रात वहाँ गुजार ले, लेकिन लोग जो थे उसके साथ बिल्कुल भी सहानुभूति व्यक्त नहीं किया करते थे। वो लोग हमेशा उसके साथ बुरा बर्ताव करते थे। He made his own rattrap, अब वो अपने खुद के रैट ट्रैप यानी चूहे बनाने के पिंजरे बेचा करता था। He wanted to sell them but people did not want to buy them. अब वो उन पिंजरों को बेचना तो चाहता था लेकिन जो लोग थे उसको खरीदना नहीं चाहते थे। All these things made made us sympathise with him, और ये सारी की सारी जो चीज़ें थी, इन सारी चीज़ों ने हमें उसके प्रति सहानुभूति गेन करने में मदद करी। He begs the material like wire for the rat traps. अब वो अपने रैट ट्रैप बनाने के लिए, चूहे बनाने के पिंजरे बनाने के लिए जो वायर लगती थी उसको भी वो लोगों से भीख में मांगा करता था, क्योंकि उसके पास अपना बिजनेस चलाने के लिए पैसा नहीं था। His business not being specially profitable, अब उसका जो बिजनेस था वो बिल्कुल भी प्रॉफिटेबल नहीं था, यानी कि उसको उसमें कोई भी प्रॉफिट नहीं हुआ करता था। He is not a bad person but he has to steal to fulfil his small needs. अब वो एक बुरा व्यक्ति तो बिल्कुल भी नहीं था, क्योंकि वो काम करके मेहनत करके अपना पेट भरना चाहता था, लेकिन लोग ही उसके पिंजरे नहीं खरीदते थे, तो उसे अपनी बेसिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, छोटे-छोटे आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए चोरी भी करनी पड़ती थी। He demand some work from people, और इसके साथ साथ वो लोगों से कुछ काम भी मांगा करता था कि शायद लोग उसे काम दे दें तो उसकी वजह से उसका गुजारा चल जाए।
He wants to sell his rat trap but people hated him. अब वो अपने चूहे बनाने के जो पिंजरे थे, चूहे पकड़ने के जो पिंजरे थे, उनको बेचना तो चाहता है, लेकिन लोग जो है उसको नफरत किया करते थे। His life is sad and monotonous. और उसकी जो लाइफ थी वो बहुत ही उदास थी, बोरिंग उदास भरी उसकी लाइफ थी, यानी कि उसकी लाइफ में खुशी नाम की कोई चीज़ ही नहीं थी। He plods along the road lost in his own meditation. अब वो सड़क के किनारे किनारे अपने ही धुन में मस्त, अपने ही विचारों में मस्त घूमता रहता था, इधर उधर भटकता रहता था। The world has never been very kind to him and he feels happy is calling it a rat trap. अब लोग जो थे, जो दुनिया जो थी वो उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी, लेकिन इसी वजह से वो अपना एक विचार से बड़ा खुश रहता था, क्योंकि वो इस पूरी दुनिया को ही एक रैट ट्रैप कहा करता था। उसकी नज़र में ये जो पूरी दुनिया थी वो चूहे पकड़ने जैसा एक पिंजरा ही थी। जिस प्रकार चूहे पकड़ने के लिए हम पिंजरे के अंदर कोई ब्रेड का टुकड़ा लगाते हैं, उसके लालच में चूहे फंसते हैं, उसे लगता था कि जो दुनिया है एक रैट ट्रैप की तरह है, ये दुनिया भी चारे के रूप में लोगों को बहुत सुख सुविधाओं का लालच देती है और लोग इस चारे को निगल कर इस पिंजरे में फंस जाते हैं। तो इस विचार से वो बड़ा ही खुश हुआ करता था। Whenever he asks shelter for the night, he meets sour faces. He is an unwelcome, unwanted and undesirable figure. जब वो लोगों से एक रात के लिए आश्रय मांग लिया करता था तो लोग उसको देख के बड़े ही अजीब से फेस बनाया करते थे, उसे नफ़रत भरी नज़र से देखते थे और वो उनके लिए एक ऐसा व्यक्ति होता था जिसका वेलकम नहीं किया जाना था और वो उसको पसंद नहीं करते थे। और उसके साथ साथ वो एक ऐसी फिगर के रूप में सामने आता है कि जिसको बिल्कुल भी कोई नहीं चाहता था, जिसकी कि कोई कीमत ही नहीं थी। The blacksmiths at forge glance at him only casually and indifferently. अब जब लोहार जो था, जो कि मिल में वो गया, उस टाइम बड़ी ठंड थी, तो जहाँ पर लोहार काम कर रहे थे, तो जब वो वहाँ पर जाके उसने आश्रय मांगा तो उसने भी उसकी तरफ बड़े ही कैजुअली देखा और बड़े ही अजीब सी नज़रों से उसको देखा था। Master blacksmith nods a haughty consent without honouring him with a single word. अब उसने उसको रहने के लिए इजाज़त तो दे दी अपनी गर्दन हिला के कि ठीक है तुम रह लो, लेकिन उसकी नज़रों में क्या था, उसकी नज़रों में उसके लिए बिल्कुल भी कोई रिस्पेक्ट नहीं थी और उसने उसको कोई भी सिंगल वर्ड नहीं बोला, सिर्फ गर्दन हिलाकर उसको ऐसे कह दिया कि ठीक है तुम्हें रहना है तो तुम रह लो। लेकिन उससे ऐसा लगा कि जैसे वो उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं कर रहा था। The old and lonely crofter finds him an enjoyable company. अब एक जो बूढ़ा और अकेला जो क्राफ्टर नाम का व्यक्ति अपने मड में रहता था, उसने ही केवल उसको इंजॉयबल कंपनी माना, क्योंकि वो रात बिताने के लिए उसे लगा कि उसके पास एक पार्टनर आ गया है। The iron master mistakes him for an old regimental comrade. अब जब आयरन मास्टर था, उसने उसको अपने ओल्ड रेजिमेंटल कॉमरेड के रूप में गलती से उसको ऐसा लगा कि भाई ये उसका एक पुराना परिचित है। Only Adela Wilmansons behaves with him In a kind friendly manner. अब जो केवल और केवल एडला विलमैनसन थी उसी ने उसके साथ बहुत ही काइंड व्यवहार किया, फ्रेंडली मैनर में व्यवहार उसने किया। बाकी किसी से भी उसको इतनी रिस्पेक्ट नहीं मिली थी जितने की एडला से उसको मिली, और उसकी वजह से वो बहुत ही ज़्यादा उसकी अच्छाई से वो प्रभावित हो गया था। Her good behaviour changed him and he wants to be nice to her in return. अब उसके अच्छे बिहेव से वो बहुत ज़्यादा बदल गया और उसको भी ऐसा लगने लगा कि उसके अच्छे व्यवहार की वजह से उसको भी उसके साथ अच्छा व्यवहार ही देना चाहिए। So he returns the crofter's stolen money in her. और इसी वजह से जब वो उसके घर से गया तो उसने जो क्रॉफ्टर के घर से थर्टी क्रोनोर चुराए थे तो वो उसको वो वापस कर गया। Thus we see that the gets our sympathy very well. Throughout this story and knowingly or unknowingly we find ourselves very attached to him. और इस प्रकार से हम ये देखते हैं कि जो हमारी संपत्ति है उसकी तरफ वो बिल्कुल सही थी, क्योंकि चाहते हुए या ना चाहते हुए भी हम ये चाह हम ऐसा मतलब कहानी को जब हम पढ़ते हैं तो ना चाहते हुए भी हम उसके साथ अटैच हो जाते हैं, क्योंकि जिस प्रकार से उसका करेक्टर दिखाया कि वो एक बहुत गरीब व्यक्ति था, चोरी करना नहीं चाहता था और उसके साथ साथ वो पिंजरे बेचकर अपना जीवन यापन करना चाहता था, लोगों से सहानुभूति की उम्मीद रखता था, लेकिन ये सारी ही चीज़ें उसके साथ होती नहीं थी। लोग उसे नफ़रत की दृष्टि से देखते थे, उसके पिंजरे नहीं खरीदते थे और जब बेचारा खाना माँगता था उसे खाना नहीं मिलता था, आश्रय माँगता था तब भी लोग उसे हिकारत की नज़र से देखते थे, सिंपैथी तो दूर की बात है। तो वो केवल और केवल लोगों से थोड़ा सा अपने लिए अटेंशन चाहता था कि लोग उसकी भी परवाह करें, उसे भी इंसान समझें, और ये सब चीज़ों से नहीं मिल रही थी। लेकिन जब एडला के रूप में उसको एक अच्छा साथी मिला, उसने उसको रिस्पेक्ट दी, तो बदले में उसने भी उसके साथ एक अच्छा व्यवहार किया। तो इससे हमें पता लगता है कि वो बुरा व्यक्ति नहीं था, वो बहुत अच्छा व्यक्ति था। बेशक वो अपनी गरीबी की मार से मारा हुआ था, लेकिन उसके बाद भी उसके मन में, उसके दिल में अच्छाई भरी हुई थी। तो इस प्रकार से जो हमारी संपत्ति उसके प्रति जाती है वो बिल्कुल सही जाती है, इसमें कहीं भी कोई गलत नहीं है। तो हमने जस्टिफाई किया कि जो रीडर्स की सिंपैथी उसके साथ रहती है वो बिल्कुल सही रहती है। तो स्टूडेंट उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, stay connected. Thank you.